नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रहों का में। हम बात करें राशिफल September- 2019 की। यह मासिक राशिफल है और यह आपकी चंद्र राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। आप लोग ज़्यादातर कमेंट करते हैं यह लग्न पर है, नक्षत्र पर है या राशि पर है, तो यह कार्यक्रम राशि पर आधारित है। अर्थात हर किसी कुंडली में एक जन्म कुंडली होती है और एक राशि कुंडली होती है, चंद्र कुंडली होती है। जब आप चंद्र कुंडली से देखेंगे तब यह कार्यक्रम आपको समझ में आ पाएगा। तो सबसे पहले कि एक माह का यह राशिफल है और इस राशिफल का उद्देश्य या फ़ायदा यही है कि आप अपनी प्लानिंग जो भी बनाएं, इस 30 दिनों की प्लानिंग आप सोच समझ करके या प्रोग्राम देखने के बाद में बनाएं और एक माह बाद वापस इस प्रोग्राम को देखें, इस वीडियो को देखें कि इसमें से कितना कुछ सही घटित हुआ, कितना कुछ आपके काम आया और जो आपने प्लानिंग की उसमें आपको कितनी हेल्प मिल पाई, क्योंकि ये प्रोग्राम का उद्देश्य आपकी प्लानिंग के लिए ही है। एक माह का राशिफल में जो जो ग्रह चेंज हो सकते हैं उनका क्या परिणाम होगा, कौन सी तारीख से वो चेंज होंगे और किस सेक्टर पे प्रभाव डालेंगे, क्योंकि आपके जीवन में जन्म से लगा करके मृत्यु तक ये सारे बारह भाव हैं, इसमें से छः पॉजिटिव है, छः नेगेटिव है और जो ग्रह हैं उसमें से भी नेगेटिव प्लेनेट भी है, पॉजिटिव प्लेनेट भी है। आज जो ग्रह नेगेटिव है वो कल पॉजिटिव हो सकता है और होता है। इसलिए जो ये प्रोग्राम का उद्देश्य है ग्रह नक्षत्रों के आधार पर आपकी राशि पर आधारित है। इस राशिफल को बहुत ध्यान से सुने, ध्यान से देखें और जो नोट कर सकते हैं वो कहीं नोट करें। सबसे पहले मैं ग्रहों की स्थिति बता देता हूं कि राशि के साथ में ही राहु विराजमान है, अर्थात इस माह के आरंभ में September- 2019 के आरंभ में राहु लग्न में है, राशि में है। थर्ड हाउस में सूर्य, मंगल, बुध, शुक्र है। कुंडली में सिक्स्थ हाउस में, राशि से सिक्स्थ हाउस में बृहस्पति है, सेवंथ हाउस में शनि और केतु है। यह सभी ग्रह की स्थिति है। तो सबसे पहले बात करते हैं गेन की और वेल्थ की। तो बृहस्पति राशि से सिक्स्थ होकर के कुंडली में टेंथ हाउस पर, कुंडली में ट्वेल्थ हाउस पर और सेकंड हाउस पर दृष्टिपात करते हैं। बृहस्पति की दृष्टि हमेशा शुभ है, अमृतमय है। तो बृहस्पति अपने उच्च भाव पर दृष्टि डाल करके वेल्थ को इम्प्रूव करेगा। ससुराल से धन संपत्ति की प्राप्ति हो सकती है, कोई फाइनेंशियल गेन हो सकता है, पेरेंटल प्रॉपर्टी की प्राप्ति हो सकती है, कोई न कोई शादी ब्याह में जाकर के वहाँ से बहुत कुछ आपको गेन हो सकता है, नेम फेम मिल सकता है, एप्रिसिएशन मिल सकता है, कोई अच्छे रिश्तों की जानकारी प्राप्त हो सकती है, यह भी गेन ही है।
तो धन और संपत्ति या आपके जो भी एजु जो भी सर्टिफिकेट्स हैं, जो भी प्रतिभूतियां हैं, जो भी बॉन्ड्स हैं, ज्वेलरी है, ऑर्नामेंट्स हैं या जो भी हीरे जवाहरात हैं, उनमें इम्प्रूवमेंट आ सकती है। ठीक, कुछ लोग कमेंट बॉक्स में लिखते हैं कि हमारे पास में संपत्ति है ही नहीं। जिनके पास संपत्ति नहीं है वो प्रयास करें, संपत्ति आपको मिल सकती है, और जिनके पास संपत्ति है उन लोगों को उस संपत्ति में इम्प्रूवमेंट आ सकता है। यह राशिफल ठीक, जो टोटल पॉपुलेशन है उसमें 12 का भाग दे दीजिए, लगभग 11 करोड़ लोग हैं, उनके लिए राशिफल है। तो हर किसी व्यक्ति के लिए वो सटीक घटित हो जाएगा ऐसा नहीं है। यदि आपको इस राशिफल से कुछ नहीं समझ में आता है तो अपनी कुंडली लेकर के आइए या फिर टेलीफोनिक कंसल्टेंसी लीजिए, ताकि आप और मैं इस इस माध्यम से, संचार माध्यम से आपकी कुंडली के बारे में डिस्कस कर पाएँ, क्या समस्या है वो निचोड़ निकाल पाएँ और फिर आपको मैं बता पाऊँ कि आपकी समस्याओं का समाधान कैसे होगा, कब होगा और इसके लिए आपको क्या करना चाहिए। हो सकता है कोई उपाय करने की ज़रूरत भी नहीं पड़े, क्योंकि सबसे बड़ा सबसे बड़ा उपाय जो होता है वो समय होता है। और लेकिन कई बार ऐसी स्थितियाँ आती है कि आपको उपाय करना ज़रूरी होता है, तो जो आपकी सामर्थ्य है उसके अनुसार आप उपाय भी कर सकते हैं। इनकम के मामले में आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। हालांकि राशि से थर्ड मंगल, आपके इलेवंथ हाउस का लॉर्ड जो कुंडली में मंगल है वो राशि से थर्ड स्थान में है और 24 सितंबर तक वहीं रहेगा और 24 सितंबर से 10 नवंबर तक फिर आगे फोर्थ हाउस में चला जाएगा। वो ज़रूर आपको टेंशन देगा, लेकिन अभी 24 सितंबर तक स्थिति आपके नियंत्रण में है, आपके कंट्रोल में है, आपको गेन मिलेगा और जो आपका काम है, जो भी आपका जॉब है, जो भी आपका बिजनेस है, उसमें गेन आपको मिलेगा, काम आपका बढ़ेगा और काम में आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। तो गेन आपको प्रॉपर मिलेगा, लेकिन गेन से ज़्यादा बेटर आपको प्रॉपर्टी, आपकी वेल्थ के बारे में मैं बोल रहा हूँ कि जो कुछ भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, क्योंकि इनकम यदि कोई जॉब वाला व्यक्ति है उसको तो इनकम जो आ रही है सैलरी वो ही आएगी, तो जो एक्स्ट्रा रिसोर्सेज वो डेवलप कर सकता है उसके बारे में उस उस पर्सन को ध्यान देना चाहिए। और जो बिजनेसमैन है उनको भी अपने लिए जो सेक्टर्स और बढ़ा सकते हैं, अपने बिजनेस को एक्सपेंशन मोड पर ले जा सकते हैं, कुछ नए नए आइडियाज़ लगा सकते हैं, तो ऐसा टाइम पीरियड उनको भी गेन दे सकता है। तो जो शेयर मार्केट में, कमोडिटी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिन लोगों का काम है उस ढंग से इनकम गेन करना या साइड में उस ढंग से काम करते हैं इनकम के लिए, उन लोगों को इनकम इनकम हो सकती है, इनकम मिल सकती है, गेन मिल सकता है। तो गेन और वेल्थ दोनों के मामले में September- 2019 आपके लिए काफ़ी बेटर है, काफ़ी यूज़फुल है। आपने इस टाइम पीरियड का फ़ायदा उठाना चाहिए। अब बात करते हैं पारिवारिक सुख की। शनि की टेंथ दृष्टि कुंडली में फोर्थ हाउस पर है, शनि की सातवीं दृष्टि कुंडली में लग्न पर है, लेकिन शनि की अच्छी दृष्टि अर्थात शुभ दृष्टि तीसरी दृष्टि कुंडली में अपने मूल त्रिकोण राशि पर है, भाग्य स्थान पर है। 18 September- 2019 को जो ही शनि मार्गी होगा, आपको घर परिवार में भी सुख देगा, भाग्य में भी उन्नति कराएगा और आपका जो हैरेसमेंट और टेंशन से सारा दिन गुजरता था, उसमें भी आप शांति पाएंगे, मेंटल एंग्जाइटी आपकी कम होगी। और साथ ही साथ जो ही 10 सितंबर को बुध उच्च राशि का आएंगे, आपके घर में सुख की वर्षा होने लगेगी, इम्प्रूवमेंट आने लगेगी। हो सकता है कोई नया वाहन खरीदने का जो जो भी आपने सोचा हो, जो प्लान किया हो, वो प्लान आपका एग्जीक्यूट हो जाए। भूमि और भवन के मामले में भी जो व्यक्ति अपनी प्रॉपर्टी को किराए पे चढ़ाना चाहते थे और काफ़ी समय से ये काम नहीं हो रहा था, उनकी प्रॉपर्टी खाली पड़ी थी, इस समय में ये सितंबर माह में 10 सितंबर 2019 से ये टाइम पीरियड ऐसा आ रहा है जहां पर कि आपको आपकी प्रॉपर्टी के लिए उचित किराएदार, जो आप रेंज सोच रहे थे उसके आसपास आपको किराएदार मिल जाने से आपके उसमें भी वृद्धि अर्थात गेन में भी वृद्धि होगी, प्रॉपर्टी के गेन में वृद्धि होगी। बहुत से लोग जो फ्लैट, भूमि या मकान के बारे में सोच रहे थे, हो सकता है कई लोग किराए के मकान के बारे में भी सोच रहे हों कि सही जगह पे हमको, सही जगह पे सही किराए में उनको कोई उनको अच्छी जगह मकान मिल जाए, तो वो लोग जो mithun राशि के हैं इस समय काल में सक्सेस हो सकते हैं। अर्थात उनको उचित जगह पर उचित किराए पर एक अच्छी प्रॉपर्टी मिल सकती है जिसका वो सपना काफ़ी समय से देख रहे थे कि हम अच्छी जगह पर जाकर के सुख से रहें। तो सुख की बात जहाँ पर आएगी वो समय सितंबर माह में आपके लिए बेटर है। तो जो भी घर परिवार के सदस्य हैं, चाहे वो फादर हैं और चाहे वो मदर हैं, मैं हेल्थ के मामले में आपको बोल सकता हूं कि आपको फादर की हेल्थ पे ज़रूर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जो बृहस्पति मार्गी होने से वो ट्वेल्थ हाउस पर भी दृष्टि डाल रहा है, तो साथ में सेकंड हाउस पर भी दृष्टि डाल रहा है। तो जहाँ कुटुंब पर दृष्टि डाल रहा है वो फाइनेंशियली गेन करेगा, लेकिन फोर्थ हाउस पर शनि की दृष्टि है, इसलिए आपको आपको अपने पिता के स्वभाव में, पिता के स्वास्थ्य में ज़्यादा केयर रखनी जरूरी है। और इस समय भी कुंडली में टेंथ हाउस और टेंथ हाउस का कारक सूर्य है, अपने भाव से षडाष्टक कर रहा है, जो कि 17 सितंबर तक वहीं रहेगा। फोर्थ हाउस मदर का भी है, फोर्थ हाउस जन्मभूमि का भी है, फोर्थ हाउस भूमि भवन वाहन का भी है और फोर्थ हाउस आपके हार्ट का भी है, हृदय का भी है, इमोशंस का भी है। तो बृहस्पति उच्च राशि के आकर के उन सबको इम्प्रूवमेंट करेगा, आपका इमोशंस पॉजिटिव वे में इम्प्रूवमेंट करेंगे। कोई न कोई चीज़ खुशी मिलने से, कोई न कोई प्रसन्नता मिलने से, कोई सक्सेस मिलने से आप गदगद हो सकते हैं, आप खुशी से फूले नहीं समाएंगे, ये मैं कहना चाहता हूँ। अब बात करते हैं एजुकेशन की। एजुकेशन के मामले में स्टार्टिंग में शुक्र अपनी राशि से, अपनी मूल त्रिकोण राशि से इलेवेंथ हाउस में है, गेन की स्थिति में है, लेकिन नाइन्थ सितंबर को शुक्र नीच राशि के आ जाएंगे, तब वहाँ से स्टूडेंट्स को ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ेगा। और स्पेशली जो सॉफ्टवेयर वाले स्टूडेंट्स हैं, जो कला के क्षेत्र में हैं, जो कोई न कोई ऐसा क्रिएटिव काम डिज़ाइनिंग के सेक्टर में, एनिमेशन के सेक्टर में है, या जो आर्ट्स से सब्जेक्ट ले रखे हैं, उन लोगों को इस समय सितंबर माह में, और स्पेशली मैं ये कहना चाहूँगा कि उनको थर्ड अक्टूबर तक ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए अपने सब्जेक्ट्स में, अपने इंटरव्यू में, अपने एग्ज़ाम्स को लेकर के।
क्योंकि आपकी राशि का फिफ्थ हाउस का मालिक ही नेगेटिव होने जा रहा है और वहाँ पर शनि की दृष्टि भी है, तो जो कुछ भी उस भाव का स्वामी है वो पीड़ित भी होगा, सूर्य के साथ में होने से भी और साथ में नेगेटिव नीच राशि का होने से भी। एक साथ में यह स्थिति जरूर है कि त्रिकोण का स्वामी केंद्र में जाएगा, साथ में बुध भी होंगे उच्च राशि के, नीच भंग राजयोग भी होगा, उसके बावजूद भी यहाँ पे रिस्क फैक्टर में नहीं जाना है। आपने इन सब्जेक्ट्स को जो भी मैंने अभी आपको गिना है, यदि वो स्टूडेंट में आपका भी नाम आता है तो आपने अपने आप को बहुत सेफ मोड पे रख करके आगे बढ़ना है। अपने जो भी जो भी काम है आपका, जो भी सब्जेक्ट्स है, ज़्यादा मेहनत करनी है ताकि आपको एक नॉर्मल सक्सेस मिले। अब आते हैं हेल्थ की बात पर। हेल्थ का अधिपति आपकी राशि कुंडली में आपकी राशि कुंडली में मंगल है और मंगल 24 सितंबर को राशि से फोर्थ आ जाएंगे, वहां तक आपको हेल्थ से सुरक्षा है। फिर भी मंगल सिक्स हाउस पर अपनी दृष्टि देखता है, अपने भाव पर दृष्टि डाल रहा है। बृहस्पति वहीं है, सिक्स हाउस में है। सिक्स हाउस में बृहस्पति आने से क्या होगा, वो स्टमक को लेकर के, पेट को लेकर के, आंतों को लेकर के, पाचन क्रिया से संबंधित, औरतों को गायनिक प्रॉब्लम से रिलेटेड, यूट्रस से रिलेटेड समस्याएं दे सकते हैं। हालांकि 11 अगस्त 2019 से बृहस्पति मार्गी हो चुके हैं, फिर भी सिक्स्थ हाउस में बृहस्पति है। जहां जहां वो देखेंगे वहां इंप्रूवमेंट करेंगे, लेकिन अपने खुद के भाव को सिर्फ शनि इंप्रूवमेंट करता है, बृहस्पति इंप्रूवमेंट नहीं करता है। साधु सन्यासी जो कुछ भी आपको ज्ञान देते हैं, जो कुछ भी आपके गुरु हैं, वो अपने पास कुछ नहीं रखते, हमेशा दूसरों को ही बांटते रहते हैं। तो बृहस्पति भी देवताओं के गुरु है, वो जहां देखेंगे वहां उजियारा करेंगे, खुद अंधेरे में रहेंगे। तो बृहस्पति सिक्स्थ हाउस में रह करके हेल्थ संबंधी जो भी समस्या है उनसे पीड़ित रहेंगे। और बृहस्पति की हेल्थ से संबंधित क्या प्रॉब्लम हो सकती है, वो हो सकती है पेट, आंतें, ठीक, औरतों में यूट्रस, गायनिक प्रॉब्लम, ये सब जो मैंने आपको बताया उनसे आपने केयरफुल रहना है, सावधान रहना है और बृहस्पति के उपाय करके, मंगल के उपाय करके आप राहत प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करते हैं सेवंथ हाउस की, दाम्पत्य सुख की, गृहस्थ सुख की। जो भी व्यक्ति कोई न कोई रिलेशन में है, अटैचमेंट में है, उन व्यक्तियों को 18 सितंबर से अपने जो भी लाइफ पार्टनर है, है या जो भी पार्टनर ठीक अभी बनने वाले हैं, उनसे जो भी मन मुटाव चल रहे हैं, फ्रैक्शन चल रहा है, उस फ्रैक्शन को मिटाने का उपाय मालूम पड़ेगा, उससे निकलने के मार्ग उनको मिलेंगे। अतः जो कुछ भी लड़ाई झगड़ा है, मन मुटाव है, वो आपका ठीक होने वाला है, आपको राहत मिलने वाली है। जो भी आपका पार्टनर है, जो भी ठीक, जो भी आपके साझेदार हैं, जो भी आपके फ्रेंड हैं, जो कुछ भी आप अटैचमेंट जिनसे है, चाहे वो पुरुष है या स्त्री है, उनसे आपके संबंध ठीक होंगे, वापस मधुर होंगे, ये मैं कह सकता हूँ।
और जो ऑलरेडी विवाहित हैं उन लोगों को जो मनमुटाव हैं वो भी ठीक होंगे, अर्थात स्थितियां माइल्ड होंगी, स्थितियां जो कुछ भी लड़ाई झगड़ा है वो मेल्ट होगा, स्थितियां ठीक होंगी, एक दूसरे को माफ़ करके वापस आप सही हालत में दाम्पत्य सुख भोगेंगे, दाम्पत्य सुख निभाएंगे, अपना रिश्ता निभाएंगे। अर्थात जो ईगो प्रॉब्लम है वो ईगो ठीक होगा। जो कुछ भी आपने गुस्सा अपना रखा है कि नहीं मैं ही सही हूँ, उसके अंदर अपने आप में एक इम्प्रूवमेंट आ जाएगा कि नहीं मुझे भी कुछ और भी सोचना चाहिए। ये सोच विचार ही जो ग्रह हैं वो आपके सबसे ज़्यादा जो हमला करते हैं या असर करते हैं वो आपके दिमाग पर करते हैं, उसके बाद में आपकी शारीरिक बॉडी पर करते हैं, शारीरिक शरीर पर करते हैं। तो जो कुछ भी अभी स्थिति है वो स्थिति में कुछ ठीक हो सकता है, लेकिन अकस्मात घटनाएं घटेंगी क्योंकि केतु शनि के साथ में, शनि को पेट्रोलियम पदार्थ बोला जाता है, इन्फ्लेमेबल गुड्स है, तो केतु मंगल के समान फल करता है, आग है। शनि और केतु एक साथ में मिल करके कोई ना कोई कानाफूसी, कोई ना कोई चुगलबाजी वाले काम करते हैं। तो आपके घर, जो आपके परिवार के सदस्य, घर वाले जो सदस्य होंगे वो ही आग में, इस घी में आग लगाने का काम कर सकते हैं। तो आपने कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग से अपने रिलेशन को ख़राब नहीं करना है। आप दोनों को इतना होशियार रहना है, इतना प्रैक्टिकल रहना है कि जो वो देखना चाहते हैं उनको उनके सामने आप दिखाइए कि हम लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आप सुरक्षित रहिए, समझते रहिए कि हमने ये सब दिखावा ही करना है, एक्चुअल में लड़ना नहीं है। अब बात करते हैं आपके कैरियर की, वर्किंग एनवायरनमेंट की। वर्किंग एनवायरनमेंट पे टेंथ हाउस पर मंगल की दृष्टि और साथ ही साथ बृहस्पति की दृष्टि है। तो ऐसी स्थिति में बृहस्पति टेंथ हाउस को कंट्रोल करेगा, नियंत्रित करेगा और बृहस्पति मार्गी भी हो चुके हैं, अपनी मूल त्रिकोण राशि की तरफ बढ़ना भी स्टार्ट कर चुके हैं। इससे आपके काम धंधे में जो भी आपका कैरियर सेक्टर है वहाँ पे इम्प्रूवमेंट आएगी। जो कुछ भी समस्याएं चल रही थी उसमें ठीक होगा और फाइनेंशियली जो प्रॉब्लम्स थी उनसे निकलने के आपको मार्ग मिलेंगे। अर्थात कोई पेनल्टी आप पर लगी हुई है उससे आपको निकलने के लिए मार्ग होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर से आपको सहायता मिलेगी। हो सकता है गवर्नमेंट अधिकारी ही आपको मार्ग बता दें कि जो समस्या उन्होंने पैदा की है उसमें निकलने के लिए उनको किस मार्ग से, किस उनको स्टेटमेंट से या क्या पेनल्टी भर करके कम से कम पेनल्टी किस ढंग से लग सकती है, कोई जुर्माना अगर लगना है तो किस ढंग से लग सकता है, ताकि वो कम से कम जुर्माने के साथ में प्रॉब्लम समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकें। तो यह जो स्थिति है सितंबर में, यह आपके व्यवसाय के लिए, काम धंधे के लिए ठीक है। और जो जॉब कर रहे हैं, जो सर्विस है, जो गवर्नमेंट सर्विस में भी है, यदि आपका पैसा गवर्नमेंट में ही फंस गया है तो उसके निकलने के लिए यदि आप प्रयास करते हैं तो वो पैसा आपका निकलने वाला है, अर्थात आपको वो गेन मिल सकता है। जो कुछ भी पहले जो स्थितियां बिगड़ी है अपने उच्च अधिकारियों से, आपके साथ में काम करने वाले लोगों से उन्होंने जो साजिशें की है, आप वो साजिशें जान चुके हैं और उनका पर्दाफाश हो चुका है। इसलिए आप वापस अपने आप को रीबिल्ड कर सकते हैं, वापस सही रिश्ते सही सामंजस्य बिठा सकते हैं अधिकारियों के साथ में और अपनी नौकरी को बचा करके आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि आगे टाइम पीरियड आपका बहुत ज़्यादा बेटर है। फिफ्थ नवंबर 2019 को जो ही बृहस्पति अपनी मूल त्रिकोण राशि अर्थात धनु राशि में आएंगे, वहाँ से इलेवंथ हाउस को देखेंगे, सेवन इलेवंथ हाउस को देखेंगे, लग्न को अर्थात आपकी राशि को देखेंगे और पराक्रम स्थान को देखेंगे, तो आपका नेम फेम भी बढ़ेगा, आपकी रेपुटेशन भी बढ़ेगी और साथ ही साथ आपका गेन भी बढ़ेगा, अर्थात आपको प्रमोशन या उच्च पद आपको मिल सकता है, कोई अच्छी पोस्टिंग पे आप जा सकते हैं। यदि आप ट्रांसफ़र के लिए एफर्ट कर रहे हैं तो जहां आप चाहते हैं वहां पे ट्रांसफ़र भी आपकी हो सकती है। तो ये टाइम पीरियड आपके लिए अच्छा है। जो प्रयास करेंगे वो प्रयास में सक्सेस मिलेंगी, जो आप योजनाएं बनाएंगे वो भी आपकी सही बनेगी, क्योंकि राहु उच्च राशि का है, आपकी राशि में ही है और राहु को प्लानिंग के लिए ही जाना जाता है। और राहु फर्स्ट हाउस में आपको थिंकर बना देगा, बहुत ज़्यादा सोचने वाला आदमी बना देगा। आइए अब बात करते हैं ट्रैवलिंग की। बृहस्पति लास्ट भाव को अर्थात ट्वेल्थ हाउस को देखता है, बृहस्पति अपने शत्रु राशि को देखता है। फिर भी मैं ये कहूँगा कि बृहस्पति सिक्स्थ हाउस में होकर के ट्वेल्थ हाउस को देखता है। सिक्स्थ हाउस, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस ये तीनों एब्रॉड के हैं। तो जो व्यक्ति एब्रॉड के लिए ट्राई कर रहे थे, जो स्टूडेंट एब्रॉड के लिए ट्राई कर रहे थे, कुछ न कुछ वीज़ा के लिए मैं एग्जाम दूं, आइल्स का टेस्ट दूं, टोफल का टेस्ट दूं, वो यदि इस समय देते हैं तो सक्सेस भी हो जाएंगे। और यदि कोई वीज़ा के लिए ट्राई कर रहे हैं तो उनको वीज़ा मिलने के भी बहुत सारे योग हैं। ये आपकी कुंडली देख करके और पता चल सकता है कि वीज़ा के लिए आप अप्लाई कब करें। अर्थात ये भी एक साइंस है कि कौन सा कलर पहन करके जाएं। और मेरे पास में ऐसे ऐसे एग्जाम्पल है कि जिसको दो बार वीज़ा कैंसिल हो चुका था, उसको मैंने सही डेट बताई और सर और सब सही कलर बताया कि आपको इस कंट्री वीज़ा के लिए इस कलर के साथ में, इस कलर के ड्रेस कोड के साथ में आप जाइए, आपको वीज़ा मिलने के योग हैं। और वास्तव में उसको वीज़ा मिला। तो ये कहना पड़ता है कि ग्रहों के साथ में कलर कोड और टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा काम करता है। ठीक, और शायद भगवान ने मुझे कोई खास ऐसी विद्या दी है कि वीज़ा के मामले में और आईवीएफ के मामले में मेरी भविष्यवाणी ज़्यादातर सक्सेसफुल है, ज़्यादातर सटीक है। तो ट्रैवलिंग आपकी धार्मिक यात्राओं पर ट्रैवलिंग हो सकती है, यदि कोई धार्मिक यात्रा करना चाहते हैं तो ट्रैवलिंग हो सकती है। एब्रॉड के लिए आपकी ट्रैवलिंग होने के योग हैं, जो एब्रॉड जाना चाहते हैं उनको ट्रैवलिंग के योग है, और जो एमएनसी में काम करते हैं उनको ट्रैवलिंग में जाना ही पड़ेगा और एब्रॉड जाना पड़ेगा, चाहे आज तक नहीं जा पाएँ तब भी एब्रॉड जाने के योग हैं।
साथ ही साथ जो फाइनेंस अरेंजमेंट के लिए अर्थात किसी पैसे के अरेंजमेंट के लिए कहीं जाना चाहते हैं तो बृहस्पति आपको उस मामले में भी हेल्प करता है। फाइनेंशियल अरेंजमेंट में भी आप जाएंगे तो सक्सेस हो जाएंगे, वो यात्रा आपकी सक्सेसफुल हो जाएगी। तो आप कमर कस लीजिए, यात्रा की तैयारी कीजिए, सूटकेस पैक कीजिए और जो कुछ भी एफर्ट करना है वो एफर्ट कर डालिए। सितंबर माह आपके लिए सक्सेसफुल है। आइए अब बात करते हैं उपायों के बारे में mithun राशि के जातकों के लिए। उपाय का अर्थ यह है कि जो समस्या आएंगी आप उनका सामना कर पाएँ, आप उनका फाइट कर पाएँ, अर्थात उनसे राहत प्राप्त करने के लिए आपको उन समस्याओं के ऊपर हावी होना पड़ेगा। उपाय इसी प्रकार काम करते हैं। तो, तो जैसा कि मैंने आपको राशिफल में बतलाया कि कौन-कौन से सेक्टर में आपको समस्याएं आएंगी जहां से आपको फाइट करनी पड़ेगी, अर्थात राहत के लिए आपको उपाय करने पड़ेंगे। तो उसमें सबसे पहले आपने उपाय करना है शिक्षा के संबंधित। शिक्षा का अधिपति शुक्र कुंडली में नीच होने जा रहा है 9 सितंबर 2019 से। उसके लिए आप क्या करेंगे कि जो आपकी राशि के अधिपति हैं उनसे संबंधित आपने पूजा उपासना का एक नियम अपना लेना है। तो mithun राशि के लिए आपने गणपति की पूजा उपासना का नियम बना लेना है। गणपति अथर्वशीर्ष मंत्र अर्थात स्तोत्र सबसे ज़्यादा बलशाली है, सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है, हर क्षेत्र में आपकी मदद कर सकता है, हर क्षेत्र की समस्याओं से आपको उबार सकता है यह स्तोत्र। तो शिक्षा का अधिपति शुक्र है, इसलिए आप इस प्रॉब्लम के लिए शुक्र के उपाय करके राहत प्राप्त कर सकते हैं। अर्थात हर शुक्रवार को सफ़ेद वस्तुओं का दान शाम के समय, ठीक, देवी स्तोत्र का पाठ या देवी कवच का पाठ वो आप कर सकते हैं। साथ ही साथ आप एक चीज़ और कर सकते हैं कि शाम के समय आप अपने घर में लक्ष्मी की पूजा उपासना करके सफ़ेद रंग के पुष्प होते हैं वो उनको चढ़ाएं और कोई भी शुक्र का मंत्र का जाप करें, अर्थात ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः, इसका भी मंत्र जाप कर सकते हैं, या गणपति का मंत्र ओम गंग गणपते नमः ये बोल करके भी आप राहत प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की समस्याओं के बारे में। जैसा कि इस माह सितंबर माह में दाम्पत्य सुख में समस्याएं आएंगी, उनसे आपको फाइट करनी पड़ेगी। तो फाइट करने का मतलब यहाँ पे लड़ाई झगड़ा नहीं है, लेकिन जो समस्या आएंगी उनका सामना तो करना पड़ेगा। तो सामना करना पड़ेगा ये बात भी सही है, लेकिन राहत के लिए आप क्या कर सकते हैं उस चीज़ के लिए भी आपने उपाय करने पड़ेंगे। तो सेवंथ हाउस का लॉर्ड आपकी राशि कुंडली में बृहस्पति है, बृहस्पति से संबंधित उपाय करके आप राहत प्राप्त कर सकते हैं। बृहस्पति के उपाय, हर बृहस्पतिवार को आपने पीली वस्तुओं का दान करना है। बृहस्पति का मंत्र जाप रोजाना नियम में ले सकते हैं, अर्थात ओम नमो भगवते वासुदेवाय यह मंत्र जाप कर सकते हैं। और कोई मंत्र जाप जो भी बृहस्पति से रिलेटेड या विष्णु से संबंधित कोई स्तुति आपको आती है, कोई स्तोत्र आपको आता है, जैसे पुरुष सूक्त का पाठ, जिनको संस्कृत का ज्ञान है वो पुरुष सूक्त का पाठ कर सकते हैं, या ओम गुरुवे नमः, ये मंत्र का जाप भी आप कर सकते हैं। और की भी और भी कोई बृहस्पति से संबंधित कोई भी मंत्र जाप जो आपको आता है वो आप जाप करके राहत प्राप्त कर सकते हैं। वैसे जो आपके राशि के अधिपति हैं उनकी पूजा उपासना करना आपको सदैव शुभ है। अर्थात बुधवार का आप व्रत कर सकते हैं। हर बुधवार को आपने हरी वस्तुओं का दान करना आपके लिए शुभ है, चाहे वो जानवरों को आप चारा डाल सकते हैं। कोई भी जो भी नीडी पर्सन है, ज़रूरतमंद है, उसको हरी सब्जी का दान कर सकते हैं, हरे मूंग का दान कर सकते हैं। ठीक है, यदि आपको बुधवार को कॉमन जेंडर आपको घूमते हुए मिल जाएं तो आप उनको उचित दान दान दक्षिणा देकर के संतुष्ट जरूर करें। जो भी आपसे हो सकता है, जो भी उनको आवश्यकता है, वो आप दान दक्षिणा जरूर दें। ये करके आप राहत प्राप्त कर सकते हैं। अपने राशि से संबंधित जो भी यंत्र है, अर्थात आपकी mithun राशि है तो mithun राशि को mithun राशि का यंत्र, गणपति यंत्र या साथ बुध यंत्र, ये पहन करके और साथ में 15 का यंत्र, आप चाहें तो लक्ष्मी चौतीसा यंत्र, उसका भी साथ में उपयोग कर सकते हैं। और साथ में रत्न आप आप लगवा सकते हैं, जड़वा सकते हैं, पन्ना या उसका उपरत्न ऑनेक्स, वो आप जड़वा करके भी राहत प्राप्त कर सकते हैं। अपनी राशि का पिरामिड जहां आप सोते हैं वहां साइड टेबल पे रखें, तब भी आपको राशि से होने वाली जो समस्याएं उनसे राहत मिलेगी। अष्टविनायक गणपति कवच वो धारण करना आपके लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय हो सकता है। जो भी mithun राशि के जातक हैं वो नियम अपना लें कि उनको गणपति की पूजा उपासना नियमित रूप से करनी है, इससे बहुत बड़ी राहत आपको मिलती रहेगी, आपको समस्याओं का सामना कम करना पड़ेगा। राशिफल आपको कैसा लगा यह आपको मुझे बताना है। साथ कमेंट बॉक्स में आपने ये भी लिखना है कि आप किस सब्जेक्ट पर राशिफल चाहते, किस सब्जेक्ट पर और प्रोग्राम चाहते हैं, यह भी मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। मेरा प्रयास है कि आपके जीवन में सक्सेस आए और आप खुश रहें। आपके खुश रहने से समाज खुश रहेगा। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना, अपने बच्चों का और घर के बुजुर्गों का ख्याल रखिए। और हाँ, जहाँ तक हो सके अपने पास में, आस-पास में पेड़ लगाने का प्रयास कीजिए ताकि आने वाली पीढ़ी को आप शुद्ध हवा और शुद्ध पानी देने का दोनों का प्रयास कर पाएँ। नमस्कार, जय हिंद।